सौदा ने मीर पे, यानी मीर तकी मीर, हज भी लिखी, लेकिन उन्हें उस्ताद भी माना। मीर साहब अंदर से तो उन्हें खातिर में न लाते थे, मगर बज़ाहिर सौदा को मानते थे। ये एक छोटा सा इक़्तिबास मैंने सादत अली ख़ान नासिर की खुश मारका ज़ेबा से लिया। मीर तकी मीर से लखनऊ में किसी ने पूछा कि हज़रत आजकल शायर कौन हैं? कहा एक तो सौदा, दूसरा ये खाकसार है। और तामुल करके कहा आधे ख्वाजा मीर दर्द। कोई शख्स बोला कि हज़रत और मीर सोज़ साहिब? शी बजबी होकर कहा कि मीर सोज़ साहिब भी शायर हैं। उन्होंने कहा कि आखिर उस्ताद नवाब आसिफुद्दौला के हैं। कहा कि खैर ये है तो पौने तीन सही, मगर शुरफा में ऐसे तखल्लुस हमने कभी नहीं सुने। मीर साहब के सामने क्या मजाल किसी की थी जो कहे कि उन बेचारे ने मीर तखल्लुस किया, वो आपने छीन लिया। नाचार अब उन्होंने ऐसा तखल्लुस इख्तियार किया कि ना आपको पसंद आए ना आप उसे छीने। लखनऊ के चंद अमायद और अराकीन जमा होकर एक दिन आए मीर तकी मीर से मुलाकात करें और Ashaar सुनें। दरवाजे पर आकर आवाज़ दी, लौंडी या मामा निकली, हाल पूछकर अंदर गई। एक बोरिया लाकर ड्योढ़ी में बिछाया, उन्हें बिठाया और एक पुराना सा हुक्का ताज़ा करके सामने रख गई। मीर तकी मीर अंदर से तशरीफ़ लाए। मिजाज पुरसी वगैरह के बाद उन्होंने फरमाइश Ashaar की। मीर साहब ने अव्वल कुछ टाला, फिर साफ जवाब दिया कि साहब क़िबला, मेरे Ashaar आपकी समझ में नहीं आने के। अगरचे नागवार हुआ, मगर बर नज़र आदाब व इखलास उन्होंने अपनी नारसाई तबा का इजहार किया और इकरार किया और फिर दरख्वास्त की। मीर साहब ने फिर इनकार किया। आखिर इन लोगों से न रहा गया और कहा कि हज़रत अनवरी और खाकानी का कलाम हम समझते हैं, आपका इरशाद क्यों ना समझेंगे। मीर साहब ने कहा ये दुरुस्त है, मगर उनकी शरहें, मुस्तलहात और फरहंगें मौजूद हैं और मेरे कलाम के लिए फ़कत मुहावरा अहले उर्दू है या जामे मस्जिद की सीढ़ियाँ, और उससे आप महरूम।
एक दिन नवाब मरहूम ने गज़ल की फरमाइश की। दूसरे तीसरे दिन जो फिर गए तो पूछा, मीर साहब हमारी गज़ल लाए हो? मीर साहब ने त्योरी बदल कर कहा, जनाब आली, मजमून ग़ुलाम की जेब में तो भरे नहीं कि आपने फरमाइश की आज गज़ल हाजिर कर दे। उस फरिश्ता खसाल ने कहा, खैर मीर साहब, जब तबीयत हाजिर होगी कह दीजिएगा। एक दिन नवाब साहब ने बुला भेजा। जब पहुँचे तो देखा कि नवाब हौज़ के किनारे खड़े हैं, हाथ में एक छड़ी है, पानी में सब्ज़ लाल मछलियाँ तैरती फिरती हैं, आप तमाशा देख रहे हैं। मीर साहब को देखकर बहुत खुश हुए और कहा, मीर साहब कुछ फरमाइए। मीर साहब ने गज़ल सुनानी शुरू की। नवाब साहब सुनते जाते थे और छड़ी के साथ मछलियों से भी खेलते जाते थे। मीर साहब ची बजबी हुए और हर शेर पर ठहर जाते थे। नवाब साहब यही कहते थे कि हाँ हाँ पढ़िए। आखिर चार शेर पढ़कर मीर साहब ठहर गए और बोले, पढ़ूं क्या, आप तो मछलियों से खेलते हैं, मुतवज्जे हूँ तो पढ़ूं। नवाब ने कहा, जो शेर होगा आप मुतवज्जे कर लेगा। मीर साहब को ये बात ज़्यादातर नागवार गुजरी। गज़ल जेब में डालकर घर को चले आए और फिर जाना छोड़ दिया। चंद रोज़ बाद एक दिन बाज़ार में चले जाते थे कि नवाब की सवारी सामने से आ गई। देखते ही निहायत मोहब्बत से बोले कि मीर साहब आपने हमें बिल्कुल छोड़ दिया, कभी तशरीफ़ नहीं लाते। मीर साहब ने कहा, बाज़ार में बातें करना आदाब शुरफ़ा नहीं, और ये क्या गुफ्तगू का मौका है। जब नवाब आसिफुद्दौला मर गए, सादत अली खां का दौर हुआ तो ये दरबार जाना छोड़ चुके थे। वहाँ किसी ने तलब न की। एक दिन नवाब की सवारी जाती थी, ये तहसीन की मस्जिद पर सरे राह बैठे थे। सवारी सामने आई, सब उठ खड़े हुए। मीर साहब उसी तरह बैठे रहे। सैयद इंशा खवासी में थे। नवाब ने पूछा, इंशा ये कौन शख्स है जिसकी तमकनत ने इसे उठने न दिया? अर्ज़ की कि जनाब, ये वही गदाए मुतकब्बिर है जिसका जिक्र हुजूर में अक्सर आता है। गुजारे का वो हाल और मिजाज का ये आलम, आज भी फाक़े ही से होगा। सादत अली ख़ान ने आकर खिलत बहाली और एक हज़ार रुपया दावत का भिजवाया। जब चोबदार लेकर गया, मीर साहब ने वापस कर दिया और कहा कि मस्जिद में भिजवाइए, ये गुनाहगार इतना मोहताज नहीं। सादत अली ख़ान जवाब सुनकर मुताज्जिब हुए। मुसाहिबों ने फिर समझाया। गरज़ नवाब के हुक्म से सैयद इंशा खिलत लेकर गए और अपनी तर्ज पर समझाया कि न अपने हाल पर बल्कि अयाल पर रहम कीजिए और बादशाह वक्त का हदिया लेकर कबूल फरमाइए।
मीर साहब ने कहा, साहिब वो अपने मुल्क के बादशाह हैं, मैं अपने मुल्क का बादशाह हूँ। कोई नावाकिफ़ इस तरह पेश आता तो मुझे शिकायत ना थी, वो मुझसे वाकिफ़, मेरे हाल से वाकिफ़, उस पर इतने दिनों के बाद एक दस रुपए के खिदमतगार के हाथ भेजा। मुझे अपना फ़ुक्र फ़ाक़ा कबूल है, मगर ये ज़िल्लत नहीं उठाई जाती।